अनुराद मिश्रा और आपके साथ एक बार फिर हूँ आपका फैबरेट टॉपिक लेके यानि लॉंग वाप टू फ्रीडम की चर्शा हम कर रहे थे अपने लास्ट वीडियो में हमने किया था जी हाँ नेलसन मंडेला जिनोंने रंग फेद के खिलाब एक बेहत आक्रामक और सांती इसके साथ 30 सालों तक जेल में बतीत किया उसके बाद विजयी होके निकले उनकी पार्टी जो अफ्रीकन नेशनल कॉंग्रेस थी वो जीतती है उनका सपक ग्राण होता है ये सारी चर्चा हमने पहले वीडियो में किया हुआ था आज हम चर्चा करेंगे उनके देखेंगे तो अभी आप टीवी खोल के देखिए तो आपको अमेरिका की खबरे आ रही होंगी जी हां अमेरिका में भी जो कभी मार्टिन लूथर तिंग जूनियर ने लड़ाई लड़ी थी खास करके रंगभेद के खिलाफ वही एक बार फिर आज वहां सणकों पे है ग उसको पुलिस कष्टडी में मार दिया जाता है उसके बाद वहां एक इस्ति बिगड़ी हुई है आप ट्रेंड कर रहा होगा ब्लैक लाइफ मैटर्स जी हां रंगभेद के खिलाफ ब्लैक लाइफ जिनको एक तरीके से आश्वेद लोगों के समर्थन में ये सारी शीजें हो रही हैं तो कुछ ऐसी ही लड़ाई जो नेलसन मंडेला लड़ चुके थे उनकी कहानी हम लोग पढ़ रहे थे उनके ही शब्दों में जी हां हमने अभी तरह देखा कैसे उन्होंने सबत ग्रहन ली सबत ग्रहन के बाद जो आर्मी का एक तरीके से कॉलेबरेशन होता था क्योंकि आर्मी जो होती है वो एक तरीके से सत्ता का समर्थक होती है सत्ता पे जो भी बैठा रहेगा वो उसी का समर्थन करेंगे अगर आपको मैं दूसरे शब्दों में दूसरे एक्जांपल के साथ बताना चाहूं तो अब महभारत आपने पढ़ा होगा या सुना होगा या देखा होगा टीवी पे ही लेकिन उसमें अब धीश्म का एक रोल देखिए धीश्म का रोल ऐसा नहीं था कि वो दुरियोधन के समर्थक थी नहीं वो हस्तिनापुर की जो कुर्सी थी यानि राजगभी थी उसके सेवक थे दूसरा पेग्जांपल आप देखिए जो ब प्रेट जाएगा वो उसकी रक्षा करेगा एक पर्सन विसेस के पीछे नहीं था संस्था का आपको समर्थक वहां पर दिखाई देता है तो कुछ ऐसा ही रोल आर्मी का होता है यानि जैसे आज की बात कीजिए आज की आर्मी जो है वो नरेंद्र मोदी के आर्डर का फालो करता है पर्सन का सपोर्ट नहीं करता है तो कुछ ऐसा ही हुआ जो आर्मी पहले नेसल मंडेला को गिरफतार करने के लिए कर रही थी वो आज इनके समर्थन में खड़ी है या इनके सुरक्षा में खड़ी है तो इन सारी चीजों को हम पहले वीडियो में देख चुके हैं और हाँ अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो तुरत कर लें चलिए अब आज के वीडियो पे आते हैं यानि उनको इंस्पिरेशन कहां से मिली तो जब हम बात कर रहे थे सफद ग्राण की तो उसके बाद नेसनल एंथम यानि एक तरीके से राष्ट्रवाद की भावना जगाने के लिए राष्ट्रगान बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है जो हम एक तरीके से सम्मान देश के लिए देते हैं चाहे वो राष्ट्रगीत हमारे हां देखिए बंदे मातरम हैं दूसरा जनगण मन अधिनायक जो प्रदर्शित करने का जड़िया बनाते हैं तो कुछ ऐसा ही था वहां पे भी दो नेशनल एंथम बनाए गए थे एक नेशनल एंथम था जो वाइट लोगों के लिए था और दूसरा नेशनल एंथम था पूर्यस आउत अफरीका के लिए था उनको जब वो दोनों नेशनल प्ले होते थे तो ऐसा नहीं था भी नया नया तरिके से नाशनल एंथम बना था दोनों लोगों को एक दूसरे के नेशनल एंथम की लिरिक्स याद नहीं थी लेकिल आप देखेंगे जब आपको कोई चीज नहीं आद होती है और आपको उसका रिस्पेट करना होता है खास तो दूसरा नेशनल अंथम होता है, उस टाइम के दौरान भी स्टेडियम में सारे लोग खड़े होते हैं और एक रिस्पेक्ट की मुद्रा में रहते हैं, तो कुछ ऐसा ही होता है यहां पे भी, जो पूरे साउथ अफ्रीका के नेशनल अंथम था, वो वाइट लोगों को भ सिदियां बदल चुकी हैं, ब्लैक लोगों का तरते नेशनल मंडेला आज एक कुर्ती पर बैठा हुआ है, और उसके सम्मान के लिए यह लोग आज वाइट वाले निसनल अंथम को भी सपोर्ट कर रहे हैं या उसका सम्मान कर रहे हैं, तो यहीं से उनको एक इंस्पिरेश जो ब्यवहार था, वो यहीं था, और यहीं से उन्हों ने यह बात कही थी, अगर किसी के अंदर आप नफरत पैदा कर सकते हो, तो प्यार भी पैदा कर सकते हो, यानि नेशनल अंथम के लिए, एक दूसरे के नेशनल अंथम के लिए, सम्मान और परस पर सहयोगती, यानि म यूचीवल एक तरीके से जो समानता की भाव थी, यानि हम आपका सम्मान करेंगे और आप हमारा सम्मान करेंगे, यह भावना महीं से लिफ्षित हुई और यहीं से उनको इस तरीके से प्रेड़ना मिली अपनी लड़ाई को आगे बढ़ने के लिए, फिर उनोंने एक और बा होता है समाज यहार राश्ट के पति आपने क्या किया, जैसे एक कामार एक giample लेड़ी हैं, कि किसी के बारे में आप पहीं चार्चा पे बैठ जाईए तो लोह स्राइम कaty यह नहीं किया अहिं कर रही हैं लेकिन अगर आप नहीं पूछ लीजिए कि आपने क्या किया, तो फिर क्या जवाब होता है, यानि आज के टाइम की वस्तिती ये है, कि आपको अधिकार तो बताया जाते हैं, कि बीम ए टीचर आपका ये अधिकार बनता है, बीम ए सिडेंट आपको ये करना चाहिए, लेकिन करतब नहीं बताया जाते हैं, या हम उसको सुनना नहीं चाहते हैं, यानि हमारा नागरिक के प्रति क्या करतब भी है, अगर हम 24 इंटू 7, यानि 24 घंटे विजली की उम्मीद करते हैं, कि पावर सप्लाई 24 घंटे हमारे घर पे रहे, तो क्या ये हमारी जिम्मेदारी नही है कि हम अनावस्यक रूप से जल रहे बल पिया फिर फैन को बंद करें दूसरा टाइम पे बिल जमा करें अगर सारे नागरी कैसा करने लगें तो सरकार बात भी हो जायेगी आपकी सेवा करने के लिए लेकिन होता क्या है दस लोग करते हैं पचास लोग नहीं करते हैं उसमें जो टाइम पे कर रहा है वो विचारा ठगा हुआ महसूस करता है यानि हमारी जो सामाजिक जिम्मेदारी है राष्ट के पती हमारी जिम्मेदारी है वो भी होना चाहिए जैसे अभी कोरोना का टाइम चल रहा है अलग-अलग जो कोरोना वारियर्स हैं चाहे वो डाउक्टर पुलिस पर्सनल हो या फिर सखाई वाले करमशारी हो यह सारे अपने अपने रोल कर हैं हमको एक रोल दिया गया था कि आप घर पे रहिए हमने कितनी शिद्दत से निभाया यह आप भी जानते होंगे तो यह सारी चीजे होती हैं सामाजिक जिम्मेदारी का हम अपनी पारिव होती हैं चाहे वो युद्ध का टाइम हो या फिर कोई टैरिस रटाइक का टाइम हो तो आपको बहुत सारे ऐसे लोग आज आएंगे जो उनके समर्थन की बात करते हैं जैसे जब इंडिया ने सर्जिकल स्ट्राइट किया तो कुछ लोग सबूत मागने लगे आर्मी कह रह है चाहे वो सामाजिक जिम्मेदारी हो या पारिवारिक जिम्मेदारी हो दोनों में सामंजस से यानि तरीके से बैलेंसिंग बहुत जरूरी है और यह तम हो सकता है जब आपको समानता का अधिकार मिला हो यानि हम नागरिक रहें जो अधिकार एक्स परसन का है वही परसन है इसको एक अलग अहीकार दे दीया जाएगा लेकिन साफinkवाला आधिकार किसी दूसरे ब्लैक परसन को दिया जाएगा मैं आपको अभी का इसामपल बताऊ, पाकिस्तान, पाकिस्तान में जितनी भी तरीके से साफ सफाई या सफाई का रमशारी रखे जाते हैं खास करके जो नालियों को या गटर को साफ करने के लिए उसके लिए वहाँ पे सिर्फ और सिर्फ माइनरिटीज को नियूप किया जाता है अब पाकिस्तान की माइनिरोटीज सिख और हिंदू है तो आप सोच सकते हैं वहां पे किस तरीका का ट्रीटमेंट हो रहा है यानि आप एक तरीके से नागरिकों के साथ दूसरे दर्जे का या दोयम दर्जे का ब्यावार कर रहे हैं अगर आप ऐसा करोगे तो जो गुरुप डी में आपने जिसको रख दिया है या गुरुप डी से भी नीचे कर दिया है तो वो कितना आपके प्रेस्टा मर्पित रहेगा अगर आपके धर पे कोई काम कर रहा है आप उसके साथ सम्मान से बात नहीं करोगे तो कितने अच्छे से काम करेगा वही बात होती है तो कुछ ऐसा ही था यानि जो हमारे इसा depression होती है उसको हम कैसे देख सकते हैं वो तब ही हो सकता है जब हमको समानता अधिकार मिले यानी एक समान नागरिक का चचार मिले अब अगर हम नागरिक अधिकारों की बात करते हैं तो चाहे वो अरनिंक चान्व और बिजनस का और फिर आपके सम्मान के साथ जीवन जीने का हो या फिर मैरेज का अधिकार हो या जो विभिन्द तरीके से मानवा अधिकारों की बात की गई हैं वो आपको मिला चाहिए और वो समान रूप से मिलना चाहिए तो यह सारे चीजें उनको प्रेरित करती गई और इनहीं सारे तरीके से जब हम देखा कि कि तर macro on the जो वहुम के बलैक गई अशुअत लोग जया रहा है उनको हर एक नीए कन गई और दूसरों के लिए अलघ नीएम है तो वहां से यह लगा है कि नहीं, अगर मैं अपने लिए लड़ सकता हूँ, यह तो सिर्फ मेरी बात हो जायेगी, यानि यह मेरा एक तरीके से पर्सनल हो जायेगा, और मैं कर सकता हूँ, बाकी सारे लोग कहां जायेंगे, यानि उन्हों सामाजिक जिम्मेदारी को भी उठाई, और जब सामाजिक जिम्मेदारी उन्हों धाली तो उनके साथ एक कारवा बनता गया, और कारवा बनने का परिडाम आज यही है, कि साउथ अफरीका में जितने अधिकार आज वाइट पीपल को मिले हैं, उतने ही अधिकार ब्लैक वालों को भी मिले हुए हैं। इन्ही सारे समानता के अधिकार या फिर तरीके से बिजनेस का अधिकार, मैरेज का अधिकार, सम्मान का अधिकार, इन्ही सारे अधिकारों की लड़ाई लडने के लिए उन्होंने अफरीकन नेशनल कॉंगरेस जॉइन की और जो एक बात थंटिंग मेजारटी के साथ सरका में आती है उन्होंने एक सेंटेंस भी बोला था freedom cannot be divided जी हां जो स्वाधिमता होती है उसको अग डिवाइड नहीं कर सकते हैं वो सब के लिए बराबर होनी चाहिए यानि राम के लिए अलग सोतंतरता और रहीम के लिए अलग सोतंतरता ऐसा नहीं होना चाहिए जो सोतंतरता रहीम के लिए होना चाहिए वही सोतंतरता राम के लिए भी होनी चाहिए यानि जो national resources है राष्ट के जो संसाधन है उस पे हर एक नागरिक का समान अधिकार होता है और ऐसा ही एक कोट में आपको याद देलाना चाहूंगा हमारे पूर प्रधान मंत्री है मनमहन सिंह उन्हो जनता ने उनको माफ नहीं किया लेकिन तो समाज या राष्ट के ऊपर हर एक नागरिक का समान अधिकार होता है लेकिन नागरिक को अपने करतब्यों का पालन करना चाहिए और वो उनकी करतब्य बोध तभी होता है जब उनको समानता का अधिकार मिल जाता है तो इसी के वाउंग वाप्टू फ्रीडम खतम होती है, मिलते हैं किसी और दिन, किसी नेट चैटर के साथ, तपक के लिए, केप लर्निंग और कीप वाचिंग, तेंक यू.